Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में साप्ताहिक current affairs का प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूं। टोटल पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, आपको मेरे साथ सॉल्व करना है। लास्ट में अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर सबमिट करना है। तो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चलिए फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण ने ट्रांसफैट के दुष्प्रभावों के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए किस नाम से अभियान की शुरुआत की है? ऑप्शन है heart attack rewind, zero trans fat, life without oil, food versus oil. तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन है हार्ट अटैक रिवाइंड। ठीक है, देखिए दोस्तों, भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण ने औद्योगिक रूप से उत्पन्न ट्रांसफैट के दुष्प्रभावों के बारे में लोगों को अवेयर करने के लिए, जागरूक करने के लिए हार्ट अटैक रिवाइंड नामक अभियान की शुरुआत की है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन है हार्ट अटैक रिवाइंड। ठीक है, और दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के समापन अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा भारत को किस वर्ष के शिखर सम्मेलन की मेजबानी मिलने की घोषणा की गई है? ऑप्शन है दोस्तों 2019, 2020, 2021 या 2022। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 2022 में। ठीक है, देखिए दोस्तों, अपने प्रधानमंत्री मोदी जी ने भारत को जी ट्वेंटी मेजबानी मिलने के बाद इटली को धन्यवाद दिया, साथ ही उन्होंने जी ट्वेंटी समूह के नेताओं को 2022 में भारत आने का न्योता भी दिया है। ठीक है दोस्तों, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन डी 2022। मेरे साथ इसको आप बिल्कुल याद करते चलिए और सॉल्व भी करते चलिए। ठीक है, और कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर सबमिट करेंगे दोस्तों, आप लोग नहीं करते हैं। क्वेश्चन थर्ड है, नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा भारत में ड्रोन उड़ाने के लिए पंजीकरण करने हेतु कौन सी वेबसाइट लॉन्च की गई है? ऑप्शन दोस्तों digital drone, digital sky, drone fly high, drone in India. दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी डिजिटल स्काई। ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने भारत में ड्रोन उड़ाने के लिए पंजीकरण की प्रक्रिया आरंभ कर दी है और मंत्रालय ने इसके लिए एक ऑनलाइन पोर्टल डिजिटल स्काई की भी शुरुआत की है। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option B digital sky. Question fourth दोस्तों, भारत की कौन सी इंजन भारत की कौन सी इंजन रहित ट्रेन 180 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ट्रायल रन पूरा किया है? ऑप्शन दोस्तों, ऑप्शन है Humsafar, B Gatimaan, C train eighteen, D train twenty. दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ट्रेन एट्टीन। ठीक है, देखिए दोस्तों, भारतीय रेलवे की पहली बिना इंजन बिना इंजन वाली ट्रेन जो है ट्रेन एट्टीन परीक्षण के दौरान 180 किलोमीटर प्रति घंटे के अधिक स्पीड से सफलतापूर्वक दौड़ी है। ठीक है, उसका राइट आंसर हो जाएगा option C train eighteen. Question five दोस्तों, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा जारी डाटा के अनुसार अक्टूबर 2018 में आठ कोर अधोसंरचना सेक्टर की विकास दर कितना प्रतिशत रहा, कितना परसेंट रहा है? ऑप्शन है दोस्तों 2.8 percent, four point eight percent, three point eight percent, five point eight percent. तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 4.8 परसेंट। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं।
निम्नलिखित में से किस दिन भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन है एक दिसंबर, दो दिसंबर, तीन दिसंबर, चार दिसंबर। इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी चार दिसंबर को। ठीक है, देखिए दोस्तों भारत में प्रतिवर्ष चार दिसंबर को नौसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों? भारत की नौसेना की उपलब्धियों तथा भारतीय नौसेना की भूमिका पर प्रकाश डालना। ठीक है, तो भारतीय नौसेना दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? प्रतिवर्ष चार दिसंबर को। क्वेश्चन सेवन थे दोस्तों, निम्नलिखित में से किस शहर में पहले भारत आसियान इनोटेक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी नई दिल्ली में। ठीक है, नई दिल्ली में। ठीक है, याद रखिएगा पहले भारत आसियान इनोटेक शिखर सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है और इसका आयोजन भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, उद्योग महासंघ यानी फिक्की द्वारा विदेश मंत्रालय के विज्ञान और तकनीकी विभाग के साथ मिलकर किया गया है। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के गणतंत्र दिवस समारोह 2019 के मुख्य अतिथि निम्नलिखित में से कौन से होंगे, कौन होंगे? ऑप्शन है Cyril Ramaphosa, Emmanuel Macron, Sergio Mattarella या थेरेसा मे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए साइरिल रामफोसा। ठीक है, देखिए दोस्तों दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति हैं ये साइरिल रामफोसा, भारत के गणतंत्र दिवस 2019 समारोह में मुख्य अतिथि चीफ गेस्ट होंगे। ठीक है, तो याद रखिएगा साइरिल रामफोसा भारत के गणतंत्र दिवस परेड में शामिल होंगे और दूसरे दक्षिण अफ्रीकी नेता होंगे। ठीक है, गणतंत्र दिवस परेड में शामिल होने वाले दूसरे दक्षिण अफ्रीकी नेता होंगे। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A Cyril Ramaphosa. Question nine है दोस्तों, राष्ट्रीय महिला आयोग ने कौशल विकास और विशेष प्रशिक्षण के माध्यम से भारत के किस क्षेत्र में महिलाओं, विशेषकर युवा महिलाओं के लिए आजीविका कार्यक्रम में मदद करने की घोषणा की है? ऑप्शन है दोस्तों पूर्वोत्तर क्षेत्र, मध्य भारत क्षेत्र, उत्तर भारत और दक्षिण भारत। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पूर्वोत्तर क्षेत्र। ठीक है, क्वेश्चन टेंथ है दोस्तों, जापानी वायु सेल्फ डिफेंस और भारतीय वायुसेना के बीच आयोजित किए गए द्विपक्षीय वायु अभ्यास का क्या नाम है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option B C new new Maitri eighteen. ठीक है, option B. Question number eleven दोस्तों, हाल ही में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने वाले क्रिकेटर गौतम गंभीर ने सोशल मीडिया पर किस नाम से वीडियो जारी करके संन्यास लेने की घोषणा की? Unbeaten, iron man, unmatched, transformer. दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अनबीटन। ठीक है, अनबीटन। देखिए दोस्तों आपको बता दें पूर्व भारतीय सलामी बल्लेबाज गौतम गंभीर ने सोशल मीडिया पर वीडियो पोस्ट करके 4 दिसंबर को क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की और उन्होंने वीडियो का जो नाम है अनबीटन रखा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व दोस्तों, इसरो के सबसे वजनी सैटेलाइट का क्या नाम है जिसे हाल ही में फ्रेंच गुआना से लॉन्च किया गया है? G sat ten, G sat eleven या पी एक्स वाई ट्वेंटी या G S L V fifteen. तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option B G sat eleven. ठीक है, देखिए दोस्तों भारत का सबसे भारी सैटेलाइट जी सेट इलेवन का प्रातः फ्रेंच गुआना से आपको बता दें कि इसमें एरियन स्पेस रॉकेट की मदद से सफलपूर्वक प्रक्षेपण किया गया है और जी सेट इलेवन अगली पीढ़ी का हाई थ्रोपुट संचार संचार उपग्रह है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B G sat eleven. Question thirteen दोस्तों, फोर्ब्स द्वारा जारी विश्व की सौ सबसे ताकतवर महिलाओं की सूची में प्रियंका चोपड़ा, रोशनी नाडार मल्होत्रा और किरण माजुमदार शॉ के बाद चौथी महिला कौन बनी है? सोनिया गांधी, दीपिका पादुकोण, सानिया नेहवाल या शोभना भारतीया। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी शोभना भारतीया। देखिए दोस्तों, आपको बता दें फोर्ब्स द्वारा जारी विश्व की सौ सबसे ताकतवर महिलाओं की सूची में भारत की चार महिलाएं रोशनी नाडार मल्होत्रा, किरण माजुमदार शाह, शोभना भारती तथा प्रियंका चोपड़ा शामिल हैं। ठीक है, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट है। क्वेश्चन फोर्टीन है दोस्तों, फोर्ब्स द्वारा हाल ही में जारी विश्व की सौ सबसे ताकतवर महिलाओं की सूची में पहले महिला पहले स्थान पर कौन सी हैं? तो दोस्तों option Ivanka Trump, Oprah Winfrey, Angela Merkel या सेरेना विलियम्स। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एंजेला मार्केल। देखिए दोस्तों, आपको बता दें फोर्ब्स द्वारा विश्व की सौ सबसे ताकतवर महिलाओं की सूची में जारी की गई है और इस सूची में जर्मनी की चांसलर एंजेला मार्केल लगातार आठवीं बार पहले स्थान पर हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा जर्मनी की चांसलर एंजेला मार्केल और ये लगातार आठवीं बार पहले स्थान पर रही हैं। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक ने 2021 से 25 के दौरान जलवायु परिवर्तन की समस्या से निपटने की कार्रवाई को लेकर कितने अरब डॉलर के निवेश की एक योजना घोषित की है? ऑप्शन है सौ अरब डॉलर, दो सौ अरब डॉलर, तीन सौ अरब डॉलर या चार सौ अरब डॉलर। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी दो सौ अरब डॉलर। ठीक है, देखिए दोस्तों वर्ल्ड बैंक ने 2021 से 25 के दौरान जलवायु परिवर्तन की समस्या से निपटने की कार्रवाई को लेकर 200 अरब डॉलर के निवेश की एक योजना घोषित की है और ये योजना वर्तमान पाँच वर्ष की अवधि की विश्व बैंक की योजना की दोगुनी है। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 200 अरब डॉलर। तो ये थे दोस्तों most important weekly current affairs. I hope आपने सॉल्व किया है, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना आंसर और फीडबैक जरूर लिखेंगे। इसके अलावा दोस्तों हमारे सेकंड चैनल की लिंक डिजिटल डिजिटल स्टडी का लिंक यहाँ पे जस्ट आएगा इंड स्क्रीन में, तो आप उसको क्लिक करके जरूर सब्सक्राइब कर लें। वहाँ पर भी मैं डेली Gk से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करता हूँ। वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस दो और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।